हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है राकेश और मैं आज आपको एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ। ये अभी फ्रॉड का एक तो नया टेक्निक निकला है। ये आप देख पा रहे हैं मेरे डेस्कटॉप में मैं एक्चुअली ऑफिस का काम कर रहा था, तो अचानक मेरा गूगल क्रोम जो है उसमें ऐसा टाइप का एक पेज खुल जाता है जो कि पूरा लॉक्ड है, कुछ भी काम नहीं कर रहा है। यहाँ पर ये लिखा है, देखिए ऊपर में लिख रहा है police national portal of India. यहाँ पर वो लिंक दे रहा है India dot G O V dot in slash topic home affairs enforcement slash police ऐसा करके, ताकि आपको लगे कि ये कोई जेन्युइन गवर्नमेंट पोर्टल से आया है, मगर ये एक फ्रॉड है। कैसे मैं बता रहा हूँ, ये जो वेब पेज आप देख रहे हैं ये टोटली फेक है, क्योंकि यहाँ पर कुछ भी आपका काम नहीं करेगा। ये एक इमेज टाइप का चीज़ है जो एच टी एम एल में उन लोगों ने बनाया हुआ है। ये यहाँ पर क्या बोलना चाह रहे हैं देखिए, your computer has been block, your browser has been block due to repeated visit to pornographic sites containing materials prohibited by the law of India. ठीक है, ये जो चीज़ बताया जा रहा है, पहले, पहला बात तो ये है कि मैंने कोई साइट विजिट नहीं किया, क्योंकि मैं यहाँ पर ऑफिस का काम कर रहा था, घर में ही बैठा हूँ फैमिली के साथ। मगर ये जो चीज़ है ये आपके लैपटॉप में आप चाहे देखो ना देखो, कोई भी काम करो, कभी भी ये चीज़ आ सकता है। ठीक है, और यहाँ पर क्या बोल रहा है, you must pay fine of Indian rupees twenty nine thousand by credit card as prescribed by the decree number something, कुछ ऐसा देख के बोल रहा है। और यहाँ पर लिख रहा है attention if you fail to pay a fine और attempt to unblock your computer without paying a fine, all information on your device will be permanently deleted in order to prevent the discrimination of pornography. The police will come to your home to arrest you and criminal charges will be filed against you. Your device will be unlocked automatically after the fine is paid. तो उनतीस हजार ये लोग मांग रहा है, वो भी आपको ये फ्रॉड के माध्यम से। ठीक है, अब हम आपको समझा रहे हैं कि ये जो आपका कंप्यूटर लॉक नहीं हुआ है या ऐसा कुछ भी नहीं है, ये जो वेब पेज है, ये वेब पेज का जो आप ये साइट देख के कभी घबराइए मत। जो आपको यहाँ पर जो लोगो दिख रहा है लॉक लोगो में, इंक्रिप्टेड लोगो में, India dot G O V dot in, ये, ये जो वेबसाइट का जो देख रहे हैं ना एड्रेस, इसको देख के कभी भी घबराइएगा मत, ये जेन्युइन एड्रेस नहीं है। कैसे हम आपको बता रहे हैं। आप यहाँ पर जो भी कीजिए, क्लोज करने की कोशिश कीजिए, कुछ भी काम नहीं करेगा। मगर आप जैसे ही ऊपर जाओगे यहाँ पर ये क्रॉस बटन आएगा। क्यों? क्योंकि एक तो H T M L, H T M L type का एक तो पेज है ये। ठीक है, आप जैसे जाओगे क्रॉस में जैसे दबाओगे तो आपको दिखेगा कि आपका जो browser का टैब था, ये टैब पहला टैब है, मेरा सेकंड टैब है। मैं सेकंड टैब में अभी मैं चाहूँ तो मैं कुछ भी खोल सकता हूँ। मान लीजिए मैं फेसबुक टाइप कर सकता हूँ, फेसबुक भी खोल सकता हूँ। मेरा कोई कंप्यूटर या मेरा browser कुछ भी ब्लॉक नहीं हुआ है। ये लोग क्या किया है, जो पहला जो टैब था उसमें ये लोग ऑटोमेटिकली ये मेरा जो वेबसाइट है उसमें कोई साइट के थ्रू से ये लोग ट्रैक करके यहाँ पर इस साइट में ऑटोमेटिकली रिडायरेक्ट हो गया है। आप ये साइट देख सकते हैं I Q broker dot quest slash index dot P H P करके इसका जो एच टी एम एल लिंक है, ये इसका एक्चुअली साइट का लिंक है।
और इसके अंदर इन्होंने ये जो पेज आप देख रहे हैं पूरा का पूरा, ये एक एचटीएमएल का पेज ये लोग डिजाइन किया हुआ है, जहां पर ये सारे जो लोगोज ये सब दिख रहे हैं सब फेक है। सिर्फ यहीं पर आपको card detail, card holder name ये सब देने का ऑप्शंस एक्टिव है, ताकि जो भी विक्टिम रहे, जो भी जिसके कंप्यूटर में ये चीज आए, वो बिना सोचे समझे जैसे ही कुछ काम नहीं करेगा, घबरा के यहाँ पर अपना डिटेल फर्निश करे और कंफर्म करे। और देखिए यहाँ पर ये लोग बोल रहा है कि क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करना है, ठीक है। क्रेडिट कार्ड में आप जानते हैं उसमें ऑटो पे ये सब बहुत सारा चीज एनेबल हो सकता है। और जैसे ही आप ये डिटेल फर्निश करोगे तो आपका उनतीस हजार तो तुरंत कटेगा। उसके बाद आपके कार्ड में जितने भी लिमिट होंगे ये सीवीपी वगैरह देने के बाद पूरा का पूरा लिमिट वो लोग यूज कर लेगा, ठीक है। और यहाँ पर लिखा भी है pay the fine within twelve hours, ये सब फेक है, ठीक है दोस्तों। ये सब चीज देखने से गाना नहीं है, आप इसको अच्छे तरह से समझिए। ऐसा कोई ब्लॉग नहीं, ब्लॉक नहीं हुआ है। ये देख रहे हैं आप, इसका पेज है, हम इसको चाहे तो अभी इसको रिफ्रेश करके हटा भी सकते हैं। आप एक बार देख लीजिए अच्छे से। अब हम इसको रिफ्रेश करके हटा देंगे या इसको हम हटा के कोई दूसरा चीज खोल के आपको दिखाते हैं। मान लीजिए यहाँ पर हम फेसबुक ही खोलते हैं, नहीं तो टाटा का कोई साइट खोलते हैं, ठीक है, टाटा मोटर्स का कोई साइट खोलते हैं, टाटा मोटर्स, आप देख सकते हैं इसका जो ये देखिए लीव मार दिया मैंने, गायब हो गया ये, ठीक है, ये पूरा गायब हो गया। मैं टाटा मोटर्स का साइट में आ गया, मेरा कंप्यूटर, मेरा browser कुछ भी लॉक नहीं है। तो आप लोगों को ये समझना है कि वो जो पॉपअप आता है वो कोई वेब पेज नहीं या कोई गवर्नमेंट का मैसेज नहीं, वो एक फ्रॉड है जो कि उस पेज के ऊपर एचटीएमएल का एक पेज बना के वो लोग देता है, जैसे कि आप लोग झांसा में पड़ जाओ, ठीक है। तो आप लोग सभी सतर्क रहे और इस तरीके से फ्रॉड होने से बचे और अवेयर रहे। और कुछ ऐसा आता है तो हमेशा जांच कीजिए कि कौन, कौन सा चीज सही है, कौन सा चीज गलत है। हो, I hope कि आपको इस वीडियो के इंफॉर्मेशन से बहुत कुछ हेल्प मिलेगा और इसको काइंडली आप अपने घर परिवार दोस्तों सबको शेयर कीजिए ताकि अवेयरनेस बढ़े और इस तरीके से ह्यूज अमाउंट का फ्रॉड जो है ये होने से बचे। Thank you.